बच्चों, आज हम Exercise 1.1 question 1 को डिस्कस करेंगे। आप देख रहे हैं Aakarshakknowledge चैनल। आज के इस वीडियो में हम Euclid division lemma या Euclid division एल्गोरिथम के द्वारा एचसीएफ कैसे फाइंड करते हैं, Euclid division lemma का कॉन्सेप्ट क्या है, इन सब चीज़ों को जानने का प्रयास करेंगे। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ज्ञान को अगर हासिल करना है, ज्ञान को अगर पाना है, कुछ खोना जरूर पड़ेगा।
चलिए पहले हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है? Use Euclid division algorithm to find the HCF of 135 and 225 और 196 एंड 38,220। ठीक है, पहले क्वेश्चन नंबर 1 हम लेते हैं 135 एंड 225। ठीक है, इसको सॉल्व करने से पहले हम Euclid division lemma या Euclid division एल्गोरिथम क्या होता है पहले उसको हम समझ लेते हैं, फिर क्वेश्चन को हम आगे प्रोसीड करते हैं जिससे आपको आसानी हो समझने में। ठीक है, तो Euclid division lemma का स्टेटमेंट क्या है? A equal to B Q plus R. ठीक है, एक सिंपल सा स्टेटमेंट है, A equal to B Q plus R. चलिए पहले इसको हम थोड़ा सा और अच्छे समझ लेते हैं। ए का मतलब होता है डिविडेंड, ए का मतलब क्या होता है? डिविडेंड। ठीक है, बी का मतलब होता है डिवाइजर, ठीक है, क्यू का मतलब होता है क्वोशेंट और आर का मतलब होता है रिमाइंडर। ठीक है, जैसे आप कोई डिवीजन का प्रोसेस जब आप करते हैं तो डिवीजन के प्रोसेस में किसी नंबर से किसी नंबर को आप डिवाइड करते हो। ठीक है, डिवाइड करने पर कुछ नीचे बच जाता है माइनस करने पर, तो उसको हम क्या कहते हैं? रिमाइंडर कहते हैं। ठीक है, तो Euclid division lemma भी इसी बात को बताता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें, ये क्या है हमारा? ये है क्या? डिविडेंड। ठीक है, ये क्या है? डिविडेंड है। बी क्या है? डिवाइजर है। ठीक है, क्यू क्या है? क्वोशेंट है। आर क्या है? रिमाइंडर है। ठीक है, अब हमको क्वेश्चन में दो नंबर दिए हुए हैं। ठीक है, जो सबसे छोटा नंबर होगा उसको हम डिवाइजर मानेंगे और जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसको हम डिविडेंड मानेंगे। डिवीजन का तो यही रूल है, छोटे नंबर से बड़े नंबर को हम डिवाइड करते हैं। ठीक है, तो वो हम 135 को क्या मानेंगे? डिवाइजर मान लेंगे। ठीक है, चलिए फिर इसको हम डिवाइड करते हैं। नंबर, दोनों नंबर को हम डिवाइड करेंगे। डिवाइड हम तब तक करेंगे जब तक कि जीरो रिमाइंडर जीरो ना आ जाए। ठीक है, तो 225 को आप 135 से डिवाइड करेंगे। 135 क्या है आपका? डिवाइजर है। 225 क्या है? डिविडेंड है। ठीक है, कितना टाइम जाएगा? 1 टाइम जाएगा।
ठीक है, तो वन टाइम आप ले जाएंगे, इसको जब माइनस करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, 90 आ जाएगा। ठीक है, अब ध्यान देने की बात है, यहाँ पे अब जो आपका रिमाइंडर 90 बचा जो है, यही आपका अब क्या होगा, डिवाइजर हो जाएगा। ठीक है, और 135 डिविडेंड बन जाएगा। ये चीज हम तब तक करेंगे जब तक कि हमारा डिवीजन पूरा खत्म नहीं होता, रिमाइंडर जीरो नहीं आ जाता। ठीक है, तो इसको आप वन टाइम ले जाओगे, डिवाइड करोगे तो क्या मिलेगा आपको, 45 मिलेगा। फिर से वही काम, 45 को आप डिवाइजर बनाओगे और 90 को क्या बनाएंगे, डिविडेंड बनाएंगे आप। 45 से 90 को आप डिवाइड करेंगे तो वो 2 टाइम जाएगा, 45 टू जा 90, माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, मीन्स रिमाइंडर आपका जीरो आ गया, डिवीजन आपका यहीं पे खत्म हो गया। ठीक है, चलिए अब इसको हम जो Euclid division lemma का जो स्टेटमेंट है उसके रूप में हम लिख लेते हैं। तो पहले हमने ए को क्या लिया था, 225 लिया था, तो 225 इक्वल टू, अब डिवाइजर क्या है, 135 है, हमारा क्वेश्चन क्या है, 1 है, रिमाइंडर क्या बचा हमारे पास, 90 बचा फर्स्ट स्टेप में ना। सेकंड स्टेप की बात करें तो 135 हमारा क्या हो गया, डिविडेंड हो गया। ठीक है, और 90 हमारा डिवाइजर हो गया। ठीक है, 90 क्या है, डिवाइजर है। ठीक है, 90 मल्टीप्लाई 1 प्लस रिमाइंडर क्या बचा हमारे पास, 45 बचा। ठीक है, सेकंड स्टेप हो गया। अब थर्ड स्टेप की बात करें तो थर्ड स्टेप में 90 हमारा क्या है, डिविडेंड है, तो 90 इक्वल टू 45 मल्टीप्लाई 2 प्लस 0, 45 क्या है हमारा डिवाइजर है, 2 क्या है क्वोशेंट है, रिमाइंडर क्या है 0 है, तो 45 मल्टीप्लाई 2 प्लस 0। ठीक है, इस तरह से 45 क्या हो गया, एचसीएफ हो गया। ठीक है, मीन्स HCF of 135 and 225 equal to 45। ठीक है, आई थिंक आपको यहां तक बात समझ में आ गई होगी, यही हमारा आंसर है। चलिए अब हम क्वेश्चन 2 देख लेते हैं। क्वेश्चन 2 क्या है, 196 एंड 38,220। ठीक है, मीन्स 38,220 को हमें क्या करना है, 196 से डिवाइड करना है। ठीक है, स्टेटमेंट हमारा क्या होता है, A equal to B Q plus R. A क्या है, 38,220 है, बी क्या है, 196 है। ठीक है, चलिए तो इसको हम डिवाइड करते हैं। ठीक, 38,220 को 196 से हम डिवाइड करेंगे तो पहले हम 382 को डिवाइड करेंगे, वन टाइम जाएगा तो 196, ठीक है, ले जाएंगे, माइनस करेंगे तो कितना मिल जाएगा आपको, 186 मिल जाएगा।
अब ध्यान देने की बात है, ऊपर अभी आपके पास नंबर बचा हुआ है, ठीक है, इसलिए ये जो नंबर नीचे आपके पास बचा ये क्या है, रिमाइंडर नहीं है ये, ठीक है, मतलब अभी हमारा डिवीजन खत्म नहीं हुआ है, ठीक है, अभी इसको हमें आगे और डिवाइड करना है, ठीक है। रिमाइंडर तब बचता है जब ऊपर कोई नंबर न बचे हमारे पास, तब उसको रिमाइंडर कहा जाता है, ठीक है। तो अब 196 से हम क्या करेंगे, 1862 को डिवाइड करेंगे तो 9 टाइम जाएगा, तो आपको मिल जाएगा 1764, ठीक है। इसको आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा कितना, 98 मिल जाएगा। अभी आपके पास ऊपर जीरो बचा हुआ है तो जीरो आप नीचे उतार लेंगे। इस तरह से नंबर क्या हो गया, 980, ठीक है। अब 980 को आप क्या करेंगे, 196 से आप डिवाइड करेंगे। क्यों? क्योंकि अभी रिमाइंडर आपको नहीं मिला है, ठीक है। तो 196 से आप 980 को डिवाइड करेंगे तो 5 टाइम जाएगा, तो क्या मिलेगा आपको, 980 मिल जाएगा। माइनस करेंगे तो क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। तो रिमाइंडर आपको यहाँ क्या मिल गया, जीरो मिल गया। अब चूंकि रिमाइंडर जीरो मिल गया इसलिए डिवीजन आपका खत्म हो गया। अगर रिमाइंडर जीरो नहीं मिलता तो जैसे प्रीवियस क्वेश्चन हमने किया था वैसे फिर यहाँ भी करते, ठीक है। चलिए इसको हम राइट कर लेते हैं। तो हमारा डिविडेंड क्या है, 38,220 और डिवाइजर क्या है, 196, 196 मल्टीप्लाई 195 प्लस जीरो, ठीक है। इस तरह से हमारा जो एच सी एफ हो गया वो हो गया 196। क्यों? क्योंकि 196 से ही पूरा डिवीजन खत्म हो गया, इसलिए ही हमारा क्या है, एच सी एफ है, ठीक। यही हमारा आंसर हो गया।
कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.